नमस्कार दोस्तों, आप सभी को बहुत बहुत स्वागत है इस YouTube channel में। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कुंभ राशि के बारे में। दोस्तों, आप कैसे हैं? उम्मीद करते हैं भगवान गणेश जी के आशीर्वाद से बहुत अच्छे ही होंगे। जी हाँ दोस्तों, आप सही पड़े होंगे। थंबनेल में तुम्हारा घर बड़ा खतरा में है, आप बचाने चाहते हैं तो दुश्मन एक साथ तीन डोली उठेगा। अपने आंखों से देख लो, अभी मैं तो जिंदगी भर इस सजा में जूझते रहोगे। पहली बार आए हैं तो भगवान गणेश जी को एक लाइक अवश्य कर दे और कमेंट बॉक्स में लिखिएगा जय गणेश जी, और साथ में चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले और साथ में नोटिफिकेशन में लेकिन को भी क्लिक करें। आप इस वीडियो को दो पूरा जानकारी ले सकते हैं, भी सारा काम हो सकता है। भगवान गणेश जी कृपा से आपको जो भी समस्या है, इस समस्या को अभी तुरंत सावधान मिल सकता है। दुश्मन आज गली में बहुत जोर से चलाएगा, लोग भी देखकर उसके बातों पर ध्यान नहीं देगा, क्योंकि दुश्मन पागल कुत्ते जैसा हालत हो चुका है और आज दुश्मन इस गली में कुत्तों पूरी हालत हो जाएगा। पाप का इंसान मिल चुका है। जी हाँ दोस्तों, पाप करना आज इस कांड में बहुत बड़ा सजा मिल चुका है। जो अभी तक अपने घर में खुद से परिवार बैठकर रो रहा है, आप भी देख लो दुश्मन के घर में बहुत बड़े बड़े खतरा का समय आ चुका है। जी हाँ दोस्तों, आप भी देख लेंगे, काम भी पूरा हो सकता है। जी हाँ दोस्तों, आपके घर में 24 दोस्तों आपके घर में 24 घंटे के अंदर दुश्मन एक साथ तीन कहानी खत्म होगा। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि दुश्मन ऐसी हालत है कहीं भी मुंह दिखाने में शर लगती है। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि और बाद में बहुत पछता शुरू हो जाते हैं, क्यों कि ऐसी घटना कभी नहीं इस घर में उलटफेर हो सकता था, लेकिन दुश्मन इस घटना के कारण पूरे घर पर बात हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, और यह देवी देवताओं का शक्तियां हैं जो कि दुश्मन सबसे बड़ा दूर करने वाले हैं और आपके घर में हर खुशियां की हर दम आगे बढ़ेगा। जी हाँ दोस्तों, अभी खुशियां देकर दुश्मन भी आपके घर में आग लगने को शुद्ध करते हैं, इसलिए दुश्मन के घर में एक साथ तीन दुश्मन इस दुनिया से जाने वाला है। आप भी देख लेंगे तो आपका सारा काम छुटकारा मिल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, जो भी आपके साथ घर में जादू का टोना करते हैं, आपके घर एक परिवार पागल जैसा हालात बनते हैं, तो आज दुश्मन की इस घर से पूरी जिंदगी बिगड़ जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, और जब भी इस घटना का विरोध चलता है तब।
मन भी आंख फड़क के देखते हैं, क्योंकि इनकी इतना समय खराब भी है, लेकिन फिर भी इतना आगे क्यों बढ़ता है। और भगवान गणेश जी की कृपा से बहुत जल्द इस समय में आपको धन और दौलत आगे बढ़ते ही जाएंगे। दुश्मन अपनाकर भी पटक कर लेगा, लेकिन कभी ऐसा काम नहीं कर पाएगा। जी हाँ दोस्तों, अगर आप चाहते हैं तो आपको भी इस समस्या को सावधान करना पड़ेगा और गणेश जी को शनिवार का दिन पूजन करिए। आप का पूरा काम सहायता बढ़ सकता है। दुश्मन आपके घर में जादू टोना करके घर में एक परिवार पागल जैसा हालत करते हैं, लेकिन भगवान गणेश जी ने शक्तियां देखकर इन जादू टोना दो देते हैं। जी हाँ दोस्तों, कभी आपके साथ बेचैनी का प्रभाव आ रहा है तो समझ लिए दुश्मन का ही खेल है। जी हाँ दोस्तों, हर दम इनकी बातों पर ध्यान देने से बहुत ज्यादा समय का इंतजार करना पड़ता है और भगवान गणेश जी आपके साथ घर में उलटफेर आते हैं तो भगवान गणेश जी ने शक्तियां देकर पूरी तरह से टाल देते हैं और भगवान गणेश जी आपको जो दुर्लभ समय आ जाते हैं और आपको नुकसान पहुंचता है, तो इस बीच आपको एक साथ तीन शैतान पड़े हैं, उनका साथ भी ऐसे सावधान रहना पड़ेगा। 24 घंटे के भीतर आपके घर के सामने पर भी स्थिर नहीं रख पाएगा। आपके लिए जल्दबाजी में कोई काम करने से बचने के लिए रहेगा। आप अपने स्वास्थ्य के प्रति सचेत रहें, उसके साथ आप समझौता न करें। यदि आपको अपने परिवार के सदस्य कोई सुझाव दे तो आप उस पर सोच विचार अवश्य करें। आपको किसी विपरीत परिस्थिति में धैर्य बनाए रखना होगा। आपके बढ़ते खर्चों को लेकर आप परेशान रहेंगे। आपको अपने घर किसी धार्मिक कार्यक्रम का आयोजन कर सकते हैं, लेकिन आपको विरोधियों से सावधान रहने की आवश्यकता है। जी हाँ दोस्तों, आपके लिए अपने कामों की सूची बनाकर आगे बढ़ने के लिए रहेगा। किसी धार्मिक गतिविधि में आप सम्मिलित हो सकते हैं। भाग्य का आपको पूरा साथ मिलेगा। आपको आस्था व विश्वास से आगे बढ़ाना बेहतर रहेगा। संतान के संगति की ओर आप विशेष ध्यान दें, नहीं तो वह किसी गलत काम की ओर अग्रसर हो सकते हैं। यदि आपने अपने रूटीन में बदलाव किया तो उससे बाद में आपको समस्या सकती है। उच्च शिक्षा पर आप पूरा जोर देंगे। जी हाँ दोस्तों, आज का दिन आपके लिए कोई बड़ी उपलब्धि लेकर आने वाला है। आपकी रचनात्मकता बढ़ने से आप प्रसन्न रहेंगे। नवीन कार्यों में आपकी पूरी रुचि रहेगी। आपको आर्थिक लाभ मिलने की संभावना बनती दिख रही है।
आपके कुछ विरोधी आप पर हावी होने की कोशिश करेंगे जिन्हें आप अपनी चतुर बुद्धि से आसानी से मात दे पाएंगे। आप किसी से जल्दबाजी में कोई वादा न करें, नहीं तो आपको उसे पूरा करने में समस्या आ सकती है। कार्यक्षेत्र में आपके किसी साथी को आपकी कोई बात बुरी लग सकती है। आपको अपने कामों पर फोकस बनाए रखना होगा, तभी वह पूरे होते दिख रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, आपके लिए आनंदमय रहने वाला है। आप संस्कारों में परंपराओं पर पूरा जोर देंगे और कार्य क्षेत्र में भी आप अपने जिम्मेदारियों को बखूबी निभाएंगे, जिससे आपके बॉस भी आपसे प्रसन्न रहेंगे। निजी मामलों में आप किसी बाहरी व्यक्ति से सलाह मशवरा न करें। किसी नए वाहन की खरीदारी करना आपके लिए अच्छा रहेगा। आपके व्यक्तित्व में निखार आएगा। किसी बात को लेकर जल्दबाजी न दिखाएं। आपको जल्दबाजी में कोई काम करने से बचना होगा और अत्यधिक तले भुने भोजन से परहेज रखें। जी हाँ दोस्तों, 24 घंटे के अंदर आपको भयंकर खुशखबरी आने वाला है। जी हाँ दोस्तों, आप यह बात सुनकर आंखों से आंसू आने लगेगा। जी हाँ दोस्तों, तुम्हारे घर में एक भयंकर हादसा होने वाली है। जी हाँ दोस्तों, आप देखना दुश्मन जिंदगी में सांस लेने भी भारी पड़ेगा। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि माता देवी के दुश्मनों को बहुत बड़ा सजा दिया है। जी हाँ दोस्तों, अब दुश्मन को नए उम्र में जेल की तपस्या करना पड़ेगा। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि इस घटना के कारण 24 घंटे के अंदर इस परिवार में कभी नहीं स्थिर रहेगा, क्योंकि बहुत बड़ा अचानक आपका घर में घटना होने की संभावना बन रहा है। जी हाँ दोस्तों, आप इस समस्या को सावधान पाने के लिए माता देवी को प्रसन्न करना ही चाहिए। जी हाँ दोस्तों, माता देवी के आशीर्वाद से आपको इस समस्या को आगे ही बढ़ते ही जाएगा और आपको इस समस्या को बहुत जल्द महत्वपूर्ण आवश्यकता बन सकता है। जी हाँ दोस्तों, आप तीन बार गलतियां कर चुके हैं। इन गलतियां करने से आपका बहुत बड़ा भयंकर शनि ग्रह योग आ गया है। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि आपके साथ इतना बड़ा अचानक दुश्मन इस समस्या में आपको पहुंचना के लिए तैयार हो गया है। जी हाँ दोस्तों, इस दुश्मन को नष्ट करने के लिए माँ देवी के आपके घर में प्रकट होंगे और इन दुश्मनों को पूरी तरह से दूर हो जाएगा और इस गली में दुश्मन को मूल देखने लायक नहीं रहेगा और बाबा भोलेनाथ ने इन दुश्मनों को भयंकर हादसा में सर्वनाश होगा। जी हाँ दोस्तों, दुश्मन के परिवार माथा ठोक ठोक कर रोएगी। जी हाँ दोस्तों, आखिरी।
बार दुश्मन को चेतावनी मिल चुका है, आप भी दुश्मन को दोनों हाथों में हथकड़ियां लगने की आवश्यकता मिल सकती है। जी हाँ दोस्तों, नए और में सजा पाने के लिए बहुत बड़ी दुर्लभ का संकट छाया है। अब दुश्मन रोते रोते घर से बाहर निकलेंगे। जी हाँ दोस्तों, और एक साथ दो दुश्मन की कहानी खत्म हो चुकी है। जी हाँ दोस्तों, भगवान शनि देव के आशीर्वाद से आपको इस समस्या को दो सावधान दूर करेंगे ताकि दुश्मनों को अपने साथ नजर उठाकर कभी नहीं देख सकता है। और इसी गांव में बहुत बात का चर्चा चलेगा, क्योंकि दुश्मन के साथ बड़े बड़े गलतियां हो चुके हैं। इन गलतियां करने से उनको पाप की सजा भोगना पड़ेगा। जी हाँ दोस्तों, आप इस बात का मत डरना, आपको सही तरह से इस घर को समस्या को सावधान आवश्यकता मिल सकती है। जी हाँ दोस्तों, इस व्यक्ति के घर को पूरा उजाड़ कर दिया है। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि इस करने से आपको लोग भी सहायता नहीं करता है, क्योंकि दुश्मन बहुत बड़ा इस कामों में आपको नजर गिरा दिया है। जी हाँ दोस्तों, इस बात सुनकर पूरे रिलेशनशिप में आपको सहायता नहीं करने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, हर समय आप चिंता में पड़ जाते हैं, इसलिए कि इस हादसा को कैसे निपटना पड़ेगा, नहीं तो आपके घर के बच्चों के भविष्य नरक बन सकती है। जी हाँ दोस्तों, सात जन्म तक ही हादसा में आपको याद रहेगा। बहुत बड़ा भयानक कलयुग का खेल है। जी हाँ दोस्तों, आप सावधान रहना पड़ेगा, नहीं तो आपके साथ बड़े बड़े अंजाम लोग भी विरोध कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, जिसका डर था आपका वही हो गया है। जीवन काल में अभी तक ऐसा घटना आपके घर में नहीं सोचा था कि इतना बड़ा तकलीफ दुश्मन के साथ होगा। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि आपके अगल बगल में दुश्मन भी आपको बात चर्चा करेगा। बहुत अच्छा इसके घर में कारण हुआ है जो इनके साथ लोग भी सहायता नहीं करते हैं। जी हाँ दोस्तों, आप चारों तरफ से मूर्ख बन जाते हैं, दुश्मन आपको मजाक उड़ा देते हैं। जी हाँ दोस्तों, आप भगवान शनि देव को पूजा करें और आपके साथ इस समस्या को जरूर आपका सावधान मिल सकता है, इसलिए कि भगवान शनि देव आपको इन दुश्मनों को इतना दूर तक ले जाएंगे जो आपके द्वार पर सामने पर भी रखकर अंजाम नहीं कर पाएगा। जी हाँ दोस्तों, जी हाँ दोस्तों, आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें, आपको इस समस्या सावधान जरूर सफल ही होंगे और भविष्य में आपका दुख शांति माता देवी को निरूपित करेगा। जी हाँ दोस्तों, दो बड़े विनाश होकर ही रहेगा दुश्मन के घर में। जी हाँ दोस्तों, 24 घंटे के अंदर खेल शुरू है, आप दुश्मन को बोली बंद हो चुकी है। जी हाँ दोस्तों, तुम्हारे परिवार में भयंकर हादसा होगा। जी हाँ दोस्तों, आप कभी नहीं सोचते होंगे कि आपको साथ में बड़ा अनर्थ हो सकता है। जी हाँ दोस्तों, आप कुछ भी कर लो, 101% ये हादसा होने वाले हैं, आप सावधान रहना पड़ेगा पूरे परिवार।
एक साथ रोना पड़ेगा, क्योंकि इस हादसा आप सुनकर छाती ठोक ठोक कर रो रहा है, क्योंकि आपके साथ बड़े गलतियां हो चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, इससे आपको सावधान रहना पड़ेगा। आपके साथ बेटा भी इसके साथ और भी परेशान बढ़ सकता है। जी हाँ दोस्तों, भगवान शनि महाराज के शक्तियां देकर इन दुश्मनों को पूरी हालत गंभीर में हुआ है। जी हाँ दोस्तों, आप यह बात किसी को नहीं बताना। चार दिन का जिंदगी आपको था जो कि इस समय हादसा में आपको बड़े लोगों के मदद नहीं करेगा तो आप नहीं बताते हैं किस कारण से इतना बड़ा आपके घर में हादसा हुआ है। जी हाँ दोस्तों, दुश्मन ने आपको इस घर में चार दिन में आपको इस तपस्या से काट रहे हैं जो आपका पूरा फांसी के फंदे पर चढ़ने का प्रयास करे। जी हाँ दो तो आखिर कौन है सबसे बड़े दुश्मन आपके साथ है, इसलिए आप सभी को बता देते हैं कि भगवान शनि देव की लीला आज इस घर में प्राप्ति होंगे, जो कि दुश्मन ऐसा देखकर पूरे प्रांत छूटने लगेगा। तुम्हारे परिवार में एक भी अचानक इस घटना में पूरी तरह से खेल था दिया है। आखिर सबसे एक नारी आपके घर में आग लगा दिया है। जी हाँ दोस्तों, इस भी आपको रक्षा अपने हैं तो तीन उपाय का काम करे, नहीं तो आपके साथ पूरे किस्मत में भी बिगाड़ सकता है और परिवार में एक भी जान जा सकती है। जी हाँ दोस्तों, पूरे इस गांव में आपका बात का चर्चा चलेगा किस कारण से इतना बड़ा हादसा हुआ है, जो लोग देखकर आपके घर में पूरे भीड़ जाम हो जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, आप मत हाथों का रो रहा है, आपके साथ कोई पड़ोसन सहायता नहीं देता है, क्योंकि आपके साथ बड़ा गलतियां हो चुके हैं। और भगवान शनिदेव की कृपा से आपके घर में जो भी इस समस्या का समाधान नहीं कर रहे हो, उनके घर पापों से भर जाएगा तो जिंदगी में कुछ नहीं कर पाएगा। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि इसकी हादसा लोग भी मदद नहीं करते हैं, आपकी आंखों से आंसू आने लगते हैं, रात दिन यही सोचते हैं कि इससे बड़ा कैसे घटना अचानक में हो गया है। जी हाँ दोस्तों, हर समस्या में आपको आपको इस हादसा में समाधान बनना पड़ेगा। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि आपके साथ पड़ोसन भी विरोध चलते हैं और दुश्मन आंखों से नजर हटाकर आपके साथ बहुत टोटका काम करता है, जो कि इस घर में पूरे बर्बाद हो रहा है और भी इससे ज्यादा होना ही चाहिए। तो जी हाँ दोस्तों, तो इस घटना में आपको बचना चाहते हैं तो आपके घर में भगवान शनि देव को अर्चना करें ताकि आपके घर में सुख शांति से रह सकेंगे। जी हाँ दोस्तों, भगवान शनि देव की जो भी पूजन करते हैं उनके घर पूरी तरह मनोकामना पूरी हो जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, देवी देवताओं का आपका बहुत बड़ा आपके घर में सफल ही होंगे, जो कि इस घटना आपको सही तरह से इन दुश्मनों को दूर करेंगे ताकि आपके सामने आंखों तक नजर नहीं जा पाएगा। जी हाँ दोस्तों, दुश्मन को आप भी इस गली में न चाहेगा जो कभी देखकर पूरे गांव का लोग भी इन दुश्मनों को पूरे गली गली में घूमेगा। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि इनके साथ में एक कलंक है जो साथ इसका पूरा घर आपको बर्बाद करके रखा है। जी हाँ दोस्तों, आप मेहनत करते हैं तो आपके हाथ में पैसा नहीं रहता है और आप जो भी सोचते हैं मन में बहुत बड़ा तकलीफ हो जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, भगवान शनि देव ने इस तकलीफ को पूरी तरह से आपकी सोच हो जाएगी और आपका काम सफल मिल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि उनकी घर में एक औरत और एक नई पूरी तरह से तबाह करके एक कर दिया है, ताकि उनके घर में बहुत बड़ा हादसा हो गया है, अभी तक कुछ नहीं कर पा रहे हैं, जो देखकर इस घटना बहुत रो रो कर घर में तड़प रही है। जी हाँ दोस्तों, आप इस समस्या को कैसे निरूपित होगा और शरीर पड़ोसन भी आकर के इसका भी हेल्प नहीं करना चाहते हैं, क्योंकि आंखें उनके बड़े दुश्मन इस गांव में पैदा हो गए हैं। अब देखना दुश्मन कैसे तड़पे की इस बात सुनकर आपको 24 घंटे के अंदर दुश्मन के घर में बहुत बड़ा अचानक घटना हो गया है। जी हाँ दोस्तों, और दुश्मनों के बेटा चीता जलकर राख हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, ये यह बात सुनकर रातों में नींद नहीं आएगा। जी हाँ दोस्तों, अब दुश्मन को पर स्थिर नहीं रहेगा। जी हाँ दोस्तों, दुश्मन घर के परिवार एक करके पागल जैसा हालत होगा। जी हाँ दोस्तों, इस घटना में बहुत भयानक सही से बात नहीं कर पाएगा। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि दुश्मन बहुत बड़ी गलतियां कर चुकी है। आज इसकी किस्मत में बहुत बड़ा बोझ का संकट छाया है। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि दुश्मन पैर भी धधक करने लगेगा। जी हाँ दोस्तों, इस घटना बहुत बड़ा बेटा इस राख में जलकर मिट्टी बन जाएगा। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बता दें, इस घटना में आपकी किस्मत देखकर बदलाव आएगा और भी दुश्मन को गली गली में कुत्ते जैसा हालात बनेगा। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि आज दुश्मन के घर अंधे हो चुके हैं और दुश्मन के एक परिवार में चिराग में बांटा गया है। हाँ दोस्तों, भगवान शनि देव के आशीर्वाद से इन दुश्मनों को इतना बड़ा सजा दिया, अभी तक निरूपित करते रहते हैं। जी हाँ दोस्तों, और इसकी घर में बहुत बड़ा आग लग चुका है, जो अभी तक इस समस्या से सावधान नहीं रह पा रहा है। आज का दिन सामाजिक क्षेत्रों में कार्यरत लोगों के लिए दिन मिला जुला रहा जाएगा, क्योंकि उनके ऊपर जिम्मेदारियों का बोझ अधिक रहेगा। आपको परिवार में किसी सदस्य की ओर से कोई सरप्राइज गिफ्ट मिल सकता है। आपके घर किसी अतिथियों का आगमन होने से परिवार के सभी सदस्य व्यस्त रहेंगे। परिजनों का भरोसा आप पर बना रहेगा। आप अपनी योग्यता से कार्य क्षेत्र में एक अच्छा मुकाम हासिल कर सकते हैं। जो जातक नौकरी में बदलाव की योजना बना रहे थे, उन्हें सावधान रहना होगा। आप जीवन साथी के लिए कुछ नए कपड़े और जेवर आदि लेकर आ सकते हैं।
माता पिता की सेवा में भी आप दिन का कुछ समय व्यतीत करेंगे। जी हाँ दोस्तों, ही सकता श्लोक है, अनुलोम में बर्लिन प्रतिलोम में जन्म आत्म तो लेवलर शत्रु विन्यन बर्लिन। जी हाँ दोस्तों, जीवन में अगर आपके दोस्त होते हैं तो दुश्मन भी होते हैं। दुश्मनों को हर कोई मात देना चाहता है, लेकिन यह काम वही लोग कर पाते हैं जिनके पास दुश्मनों पर विजय प्राप्त करने वाले गुण होते हैं। जी हाँ दोस्तों, आचार्य चाणक्य ने इन गुणों का जिक्र चाणक्य नीति में क्या है। जी हाँ दोस्तों, जो लोग दुश्मन को अपने सामने कुछ नहीं समझते वो अक्सर धोखा खाते हैं। दुश्मन को हल्का न समझें दोस्तों, उन्हें शक्तिशाली मानकर अपनी तैयारी करें ताकि आप हर परिस्थिति में उनका मुकाबला करने लायक खुद को बना सके। जी हाँ दोस्तों, नमस्कार दोस्तों, आप सभी को बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों आज हम बात करते हैं कुंभ राशि के बारे में। दोस्तों आप कैसे हैं? उम्मीद करते हैं भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से बहुत अच्छे ही होंगे। दोस्तों आपके साथ बहुत बड़ा सा अनर्थ होने वाला है। दोस्तों आप सावधान रहना होगा। सभी को बता दे दोस्तों, जीवन काल में ऐसी स्थिति है जो आपको कुछ नहीं कर पा रहे। दोस्तों भगवान भोलेनाथ इससे आपके घर में कोई भी घटना नहीं होगा और आप परिवार में खुशी से नजर आएंगे और आपके साथ दुश्मन पड़े हैं, लेकिन हनुमान जी जी को पाठ करे आपको सफलता जरूर मिलेगा। दोस्तों भगवान शिव जी कृपा से आपके दुश्मनी है तो दुश्मन नष्ट हो जाएंगे, आपको परेशान नहीं कर पाएंगे। और आप नए हैं तो वह भोलेनाथ को एक लाइक अवश्य जरूर करे और कमेंट बॉक्स में जय शिव जी, जय शंकर, जय भोले जरूर लिखे दोस्तों। और साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ में ब्लैक को क्लिक कर ले और इस वीडियो को पूरी तरह से जानकारी ले। और आपसे राशि में बहुत आपकी तीन तीन हाथों से लकीर खींचे होंगे और भगवान आपके घर में लाल कपड़े से और अगरबत्ती से घर में कोहनी के सामने जलवे और दुश्मन देखते ही आंख से नजर ही भाग जाएंगे। और इसी बीच में कोई मुसीबत पड़ने से आपको नहीं रोक पाएगा। हनुमान जी आपके घर में एक दिन से दो दिन तक आपको काम करने का आपका सफल ही होंगे। और बता दो दोस्तों, आखिर किस आपको घटना होने वाले हैं जिस दिन आपको इस प्रभु से आपको है माता रानी पूरी तरह से आपको ही कष्ट से निकाल दीजिए ताकि आपको सही से आपको जी सके। और जिस आदमी ने आपको बिजनेस में आग लगाया है आपको बिजनेस नहीं चलने देता। दोस्तों आपके घर के बच्चे पढ़ाई में ध्यान नहीं देते दोस्तों, क्योंकि आखिर इसी दुश्मन ने आपके घर में बहुत दिन तक आपको परेशान करे दोस्तों। और बता दें।
दोस्तों, भगवान आपके साथ दो दिन से या तीन दिन तक आपको पूरी तरह से सफल ही होंगे और जीवन साथी में पारिवारिक आशिक होंगे। दोस्तों, और बता दे, आपके परिवार में कोई एक आदमी रो रहे हैं तो आप मन में, आपके मन में कुछ कुछ होने लगते हैं तो आप ध्यान नहीं देते हैं। तो दोस्तों, आखिर कौन ऐसा आदमी कर रही है आपको जो आपकी सही से तरीका आपको जीने नहीं दे। कुंभ राशि वालों की संपत्ति में इजाफा होगा। जो लोग कर्ज के दबाव में हैं, उनके लिए 2024 राहत भरा साल होगा। रिलेशनशिप में लंबे समय से चली आ रही समस्याएं अब खत्म हो जाएंगी। महीना आपके लिए बहुत बढ़िया महीना साबित होगा। और युवा वर्ग प्रेम संबंधों में समय नष्ट न करके अपने करियर पर इस समय ध्यान दे, क्योंकि व्यर्थ के प्रेम संबंधों में अगर आप समय व्यर्थ करेंगे तो अपने करियर के साथ आप खिलवाड़ डीटीएच करने जैसी स्थितियां उत्पन्न कर सकते हैं। वहीं मित्रों, तो कहीं निवेश करने के लिए यह समय लाभदायी तो नहीं रहेगा। नकारात्मक परिस्थितियों से परेशान होने की बजाय रहा है समस्या का हल निकालने का प्रयास करेंगे और सफल भी होंगे। विदेश जाने के लिए प्रयासरत लोगों को कोई शुभ सूचना मिल सकती है, तो बच्चों के ऊपर ज्यादा प्रतिबंध लगाएगा क्योंकि इससे उनके मनोबल में कमी आ सकती है। दिखावे के लिए बिना सोचे समझे ज्यादा फिजूल खर्ची बिल्कुल ना करे और नकारात्मक बातों को अपने ऊपर हावी न होने दे थे। मित्रों, पिछले कुछ समय से चल रही अस्त व्यस्त दिनचर्या में आपको सकारात्मक बदलाव नजर आएगा आएगा अर्थात था जैसा आप सोच रहे थे वैसा समय तो नहीं आएगा, लेकिन समय में कुछ परिवर्तन जरूर आएगा और ग्रह स्थिति पूर्ण रूप से अनुकूल नहीं है। मित्रों, राजनैतिक अथवा सामाजिक गतिविधियों में भी आपकी रुचि बढ़ेगी और आपके कार्य कुशलता द्वारा उम्मीद से ज्यादा लाभ होने की बिल्कुल भी संभावना नहीं है। अर्थात जो मेहनत ने आपने पिछले समय में की थी उस मेहनत का फल आपको उतना नहीं मिलेगा जितना आपने सोचा था। और में किसी भी तरह की यात्रा करने से परहेज करे करे ध्यान रखे रखे आलस्य से या बहुत अधिक अधिक सोच विचार करने में ही आपका समय व्यर्थ हो सकता है और फिर आप मेरा हाथ पर हाथ धरे बैठे रह जाएंगे। तो कुछ समय बच्चों के साथ व्यतीत करना तथा उनकी समस्याओं का समाधान निकालने से से उनका मनोबल बढ़ाने में आपका विशेष योगदान रहेगा। साथ ही मित्रों, व्यावसायिक गतिविधियों में जैसा सुधार आप चाहते थे वैसा सुधार तो नहीं आएगा, लेकिन कुछ हद तक व्यावसायिक पक्ष आप ही के पक्ष में रहेगा और अपने व्यावसायिक संपर्कों को, को और अधिक मजबूत करने का प्रयास करें। मित्रों, साथ ही शेयर आदि आदि जैसे कार्यों में निवेश करने के लिए यह समय बिल्कुल भी उत्तम नहीं है।
अगर करना ही है तो किसी अनुभवी व्यक्ति के सानिध्य में और उसकी राय लेकर करे। सिर्फ योजनाबद्ध तरीके से अपने कार्यों को अंजाम देने की जरूरत है। पहले योजनाएं बनाएं, फिर कार्य को करेंगे तो आपको सफलता जरूर मिलेगी और दाम्पत्य जीवन में नजदीकियां बनेगी। पारिवारिक सदस्यों के बीच उचित तालमेल से घर में सकारात्मक ऊर्जा व्याप्त रहेगी। और मित्रों, ध्यान रखिएगा लगा कि अपने किसी भावी लक्ष्य के प्रति मेहनत और सुनियोजित ढंग से कार्य करने से काफी हद तक तक जैसा आपने सोचा था वैसी सफलता मिलेगी, लेकिन किसी पारिवारिक मामले में भी आपका फैसला सर्वोपरि रहेगा और पैसा आने के साथ साथ आप व्यर्थ की भी स्थिति रहेगी, परंतु आर्थिक संतुलित ही बनी रहेगी। आर्थिक स्थिति आपको संतुलित बनाकर रखना है और ऐसे में ध्यान रखिएगा मित्रों की होगी। जब आपकी आर्थिक स्थिति अच्छी होगी तभी अचानक से कुछ ऐसे खर्चे भी आपके सामने आएंगे जिन्हें देखकर आप डगमगा जाएंगे। मित्रों, दिखावे की प्रवृत्ति से बचना चाहिए, क्योंकि अक्सर दिखावे के चक्कर में आप अपना नुकसान कर बैठते हैं तथा बाहरी लोगों के साथ मेलजोल करते हुए अपने व्यक्तिगत बातों को शेयर ना करें, वरना कुछ लोग लोभ स्वार्थ की भावना से आपको नुकसान भी पहुंचा सकते हैं और भाइयों के साथ किसी भी प्रकार का मतभेद ही और तनाव न उत्पन्न होने दे। परिस्थितियां इस समय फायदेमंद कई हद तक रहेगी, तो इस समय अपने कार्य करने की प्रणाली में कुछ बदलाव लाने की भी जरूरत है। मित्रों, नौकरी पेशा लोग अपने कामों के प्रति ज्यादा सजग रहे रहे कोई गलती होने से इंक्वायरी बैठने की भी स्थिति बन रही है। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। ऐसी महत्वपूर्ण जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और शेयर जरूर करें। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। धन्यवाद।